नमस्कार साथियों, Bihar STET बच्चे तीन विषय का रिजल्ट आने की संभावना पर हम लोग आज बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग एक बात करते हैं कि महिला आरक्षण के लिए अगर कोई केस करता है तो उसका क्या नतीजा होगा। देखिए, हमारी जो सरकार है वह पहले ही जो भी सामान्य महिला है या पुरुष है उसको 50 प्रतिशत पर उत्तीर्णांक निर्धारित किए थे और जो भी अन्य कोटि के है पुरुष या महिला उसको 45 प्रतिशत पर उत्तीर्णांक घोषित किया गया। वैसे आप जानते हैं कि सीटेट का जब एग्ज़ाम होती है तो उसमें 60 प्रतिशत पर सामान्य वर्गों का और 55 प्रतिशत पर ओबीसी या अन्य वर्गों का होता है। और हमारी सरकार जो है Bihar STET का जब एग्ज़ाम लिए तो उसमें उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा कि इसका कटअप वैसे ही गिरा हुआ है, तो इसमें अगर कोई महिला अभ्यर्थी रिजर्वेशन के लिए, आरक्षण के लिए अगर कोई केट जो कोर्ट है उसमें अगर कोई केस करता है तो वह पहले ही खारिज हो जाएगा, क्योंकि इस पर बहस का कोई स्थान ही नहीं बनता है। और देखिए, अभी तक जहाँ तक सवाल है तो कोविड का प्रभाव जिस रफ्तार से बढ़ रहा है उससे यह कतई मामला जो है फंस रहा है अभी, और अभी किसी भी प्रकार की उम्मीद नहीं जताई जा सकती है बच्चे तीन विषय का रिजल्ट के लिए, क्योंकि अभी जितने भी कोर्ट है और जितने भी कार्यालय हैं उस सबको लगभग बंद कर दी गई है। केवल 25 प्रतिशत कर्मचारी ही वहाँ पे आते हैं। तो अब अभी किसी भी प्रकार की कार्रवाई नहीं चल रही है तो रिजल्ट आने के भी संभावना नहीं बनती। हाँ, रिजल्ट कब आएगी तो इसका अनुमान लगाया जाता है कि यह आपका जब गर्मी छुट्टी इक्कीस जून को समाप्त हो जाती है या कोविड नाइन्टीन का प्रभाव कम जाता है, कार्यालय सुचारू रूप से काम करने लगते हैं, तो इस पर रिजल्ट आने की संभावना बनती है। तो अभी आप बने रहे, आपका रिजल्ट आएगा, श्योर है कि रिजल्ट आएंगे ही, और ज्वाइनिंग यानी नियुक्ति प्रक्रिया भी आगे बढ़ेगी। तो निश्चिंत रहिए, 21 जून के बाद आ सकता है रिजल्ट और इसमें किसी भी प्रकार की दुविधा की कोई बात नहीं है। और महिला आरक्षण पर अगर कोई केस करते हैं तो वह केस खारिज हो जाएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।